हेलो एट क्लास तो आज हम संस्कृत में पाठ पंद्रह देख रहे हैं, प्रहेलिका। प्रहेलिका मतलब पहेलियाँ। तो इसमें हम पहेलियाँ देखेंगे कुछ। तो पाठ शुरू करने से पहले इसके कुछ शब्दार्थ देख लेते हैं। करीनाम मतलब हाथियों के, हंती मारता है, कातर है, कायर, सीमंती निशु नारियों में, अभूत हुआ, बिभ्रत भरा हुआ, विष्णुपदम मोक्ष, प्रोक्तम कहा जाता है, तक्रम छाछ या दही, सक्रस्य इंद्र का। तो ये शब्दार्थ आप अपनी नोटबुक में करेंगे। तो चलिए पाठ में आ जाइए, शुरू करते हैं। कस्तूरी जायते कस्मात। कस्तूरी तो पता है ना सबको, जायते मतलब उत्पन्न होती है, कस्मात मतलब किससे, कस्तूरी किससे उत्पन्न होती है? मृग से, हिरण से। तो इसका आंसर क्या हो गया? हिरण से। को हंती करिणाम कुलम, हंती मतलब मारना और करिणाम मतलब हाथियों के और कुल मतलब कुल, है ना। हाथियों के कुल को कौन मारता है? वो है शेर। तो इसका उत्तर होगा शेर। फिर तीसरी है इसमें किम कुर्यात कातरो युद्धे। कुर्यात मतलब करना, कातरो मतलब डरपोक, युद्धे मतलब युद्ध में, कि युद्ध में डरपोक क्या करता है? तो इसका उत्तर होता होगा भाग जाता है। मृगात सिंह पलायते, हरिण से शेर भाग जाता है। तो कस्तूरी किससे उत्पन्न होती है? मृग से। हाथियों के कुल को कौन मारता है? शेर। और और क्या डरपोक युद्ध में क्या करता है? भाग जाता है। आगे देखो दूसरी पहेली, सीमंती निशु का शांता, महिलाओं में, नारियों में कौन शांत है? तो इसका उत्तर है सीता। राजा को अभूत गुणोत्तम, राजाओं में उत्तम गुण वाला कौन है? तो उसका उत्तर है राम। विद विद्वदभि का सदा वंद्यः, कि विद्वानों द्वारा हमेशा किसकी पूजा की जाती है? तो इसका उत्तर है विद्या। ठीक है। अत्रे वोक्तम न बुध्यते, यहाँ ही कहा गया है, जाना नहीं जाता है। तो सीमंती सीमंती निशु का उत्तर का शांता मतलब नारियों में कौन शांत है? सीता। गुणों में उत्तम राजा कौन है? राम। और विद्वानों द्वारा किसकी पूजा की जाती है? विद्या की। नेक्स्ट देखो अगले, अगली पहेली, कम संजघान है कृष्ण है का शीतल वाहिनी गंगा के दार पोषण रतः कम बलवंतम न बाधते शीतम। कम संजगान है कृष्ण मतलब संचकाना मतलब मार डालना। कृष्ण ने किसे मारा? तो इसका उत्तर होगा कंस को। का शीतल वाहिनी गंगा? कौन ठंडी धारा वाली गंगा है? तो इसका उत्तर होगा काशी की भूमि पर बहने वाली। तो का शीतल वाहिनी गंगा? काशी की भूमि पर बहने वाली गंगा जो है ना, वो शीतल वाहिनी गंगा है। फिर है के दार पोषण रता। दार पोषण रता मतलब पत्नी के पोषण में लीन। कौन पत्नी के पोषण में लीन है? तो इसका उत्तर है किसान लोग। और फिर है कम, बलवंतम न बाधते शीतम, कि ठंड किस बलवान को नहीं सताती है? तो वो है कंबल वाले को। तो कृष्ण ने किसे मारा? कंस को। कौन ठंडी धारा वाली गंगा है? काशी की भूमि पर बहने वाली। कौन पत्नी के पोषण में लीन है? किसान। और किस बलवान को ठंड नहीं सताती है? कंबल वाले को। उसके बाद देखो चौथी, वृक्षाग्रवासी न च पक्षीराज है, त्रिनेत्रधारी न च शूलपाणि, त्वग वस्त्रधारी न च सिद्ध योगी जलम च विभ्रन्न घटो न मेघ है। कि पेड़ पर रहता है, लेकिन गरुड़ नहीं है मतलब पक्षीराज नहीं है, पक्षीराज गरुड़ को कहते हैं। वृक्षाग्रवासी पेड़ पर रहता है, न च पक्षीराज, लेकिन पक्षीराज नहीं है। त्रिनेत्रधारी, तीन नेत्रों वाला है, न च शूलपाणी, लेकिन शिव नहीं है। त्वग त्वग मतलब छाल छाल के वस्त्र धारण करता है, न च सिद्ध योगी सिद्ध योगी नहीं है। जलम च विभ्रन्न घटो न मेघ, जल से भरा हुआ है, लेकिन ना घड़ा है न बादल है। तो पेड़ पर रहता है लेकिन पक्षी नहीं है, तीन नेत्रों वाला है लेकिन शिव नहीं है, छाल के वस्त्र धारण करता है लेकिन योगी नहीं है, पानी से भरा हुआ है लेकिन घड़ा और बादल नहीं है। तो इसका उत्तर क्या है? नारियल। तो चौथी पहेली घ है, उसका उत्तर क्या है? नारियल। पांचवी देखो, भोजनांते न भोजनांते च किम पेयम, भोजन के अंत में क्या पीना चाहिए? जयंत है कश्य वे सुत है, जयंत वस्तुतः किसका पुत्र था? कथम विष्णु पदम प्रोक्तम, मोक्ष कैसा कहा गया है? तक्रम सक्रस्य दुर्लभम, छाछ इंद्र का दुर्लभ है। तो पहला है भोजनांते किम पेयम, कि भोजन के अंत में क्या पीना चाहिए? छाछ। और जयंत वास्तव में किसका पुत्र था? इंद्र का। और मोक्ष कैसा कहा गया, कैसा कहा गया है?
विष्णुपद मोक्ष कैसा कहा गया है? तो ये कहा गया है दुर्लभ। मोक्ष कैसा कहा गया है? दुर्लभ। ठीक है ना? तो आ गया ना कि भोजन के अंत में छाछ पीनी चाहिए। जयंत इंद्र का पुत्र था और मोक्ष कैसा होता है? दुर्लभ होता है। ठीक है? और देखो ये यहाँ पे तक्रम, छाछ, सक्रस्य, इंद्र और दुर्लभम तो ये तीनों के आंसर इसी में आ रखे थे। तो ये पाँचों पहेलियाँ हो गई आपके इस पाठ की। इस पाठ के प्रश्नोत्तर देख लो। मैंने जिनको टिक लगा रखा है ना, वो आपको अपनी नोटबुक में करना है, बाकी आपको अच्छे से इनको देखना है। ठीक है? तो first four six seven first four six seven पहला, चौथा, छठा और सातवां। ये प्रश्नोत्तर आप अपनी नोटबुक में करोगे, बाकी आप अच्छे से रीड करोगे और अच्छे से लर्न करोगे। वैसे आज आपके संस्कृत रीडर का कोर्स कंप्लीट हो गया है यहाँ पर। संस्कृत रीडर में आपके पंद्रह पाठ आ रखे हैं और पंद्रह पाठ हमने पूरे पढ़ लिए हैं। ठीक है? तो अब हमारे ग्रामर में कुछ पोर्शन बचा है, वैसे तो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है तो कुछ पोर्शन बचा है। वो बहुत ज़्यादा डीपली आ रखा है ग्रामर में, इतनी चीज़ें मैटर नहीं होती है। तो हम देखेंगे वो पोर्शन शॉर्ट में, बाकी मोस्ट मोस्ट सिलेबस आपके पूरा कंप्लीट हो गया है संस्कृत का। ठीक है? तो आप अभी से अपनी पढ़ाई शुरू कर लीजिए अब।